हेलो एवरीवन, नमस्ते। मैं हूं Dr kumari priya और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आप सभी के लिए बहुत टेस्टी और डिलीशियस बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल मटर पनीर की रेसिपी लेके आई हूँ। एक बार इसे आप मेरे स्टाइल से बना करके खा करके ट्राई कीजिए, आप रेस्टोरेंट में जा करके खाना भूल जाएंगे। वीडियो पसंद आने पे लाइक शेयर जरूर करिएगा और अगर नए हैं मेरे चैनल पे और आज मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, जो एकदम फ्री है, और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप सभी को मेरे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इस वीडियो को और बनाते हैं इस टेस्टी रेसिपी को। सबसे पहले तो हम एक कढ़ाई में लेंगे छोटे चम्मच से एक चम्मच ऑयल यानी कि तेल, और इसमें डालेंगे एक छोटा टुकड़ा बटर का, और बटर डाल करके बटर को मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। ऑयल में जो बटर डालते हैं तब इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, तो एक बार इसे ऐसे बना करके ज़रूर ट्राई कीजिए। तो ये देखिए बटर मेल्ट हो चुका है, तो इसमें हम फ्राई करेंगे paneer. तो paneer मैंने लिया है 500 ग्राम। आपको जितना paneer का ये रेसिपी बनाना है आप उतना paneer लेकर के उसे इसी तरह से फ्राई कर लीजिए। इसे हम ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस हल्का सा ही इसे हम फ्राई करेंगे। ज़्यादा फ्राई कर देने पर इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, एकदम टाइट हो जाएगा। तो बस दो से तीन मिनट लगेंगे इसे हमें फ्राई करने में। ये देखिए paneer को हमें बस इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा हम paneer को फ्राई नहीं करेंगे। तो सारे paneer को बस इतना ही फ्राई करके और इसे हम सीधा ट्रांसफ़र करेंगे एक पानी वाले बाउल में। तो एक बाउल में पानी ले लीजिए और उसमें सारे paneer को निकाल करके रख लीजिए, जिससे कि हमारे paneer एकदम सॉफ्ट रहेंगे। तो सारे paneer को बाउल में ट्रांसफ़र कर लेने के बाद इसे हम ढक करके रख देते हैं, तब तक हम आगे का प्रोसेस करते हैं, तब तक इसे साइड में मैं रख देती हूँ। तो ये देखिए कढ़ाई में अभी भी ऑयल और बटर बचा ही हुआ है, तो इसमें हम बस एक चम्मच के करीब ही ऑयल लेंगे, छोटे चम्मच से ही, और इसमें हम डालेंगे सात से आठ लहसुन के क्लोव को। तो ये देखिए हल्का सा ही बीच से एक एक बार काट करके मैंने डाला है, ज़्यादा बारीक नहीं काटना है। और एक टुकड़े के अदरक को भी हल्का रफली चॉप करके इसमें डाल देंगे। अदरक लहसुन का एक बार चला लें और फिर इसमें हम डालेंगे चार मीडियम साइज़ के प्याज को हल्का रफली चॉप करके। तो ज़्यादा बारीक नहीं काटना है, इसी तरह से रफली चॉप करके डाल देना है। और दो हरी मिर्च भी इसी के साथ डाल देंगे और इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बस हल्का सा इसे मिक्स करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। और फिर इसी टाइम में इसमें हम डालेंगे पाँच मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली चॉप करके। इसी तरह से हल्का सा मोटा ही चॉप करके इसे डाल दीजिएगा, ज़्यादा एकदम बारीक काटना नहीं है टमाटर को भी। अब जब इसमें टमाटर डालने हैं तो नमक डालना तो बनता है, तो स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल दीजिए। मैं छोटे चम्मच से एक छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ, इससे ज़्यादा भी इसमें नहीं डालना है नमक। और नमक डाल करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढक्कन लगा करके चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम टू लो पे ही रखिएगा। ये देखिए चार से पाँच मिनट के बाद मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। ये देखिए हमारे प्याज और टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, तो इससे ज़्यादा इसे हमें सॉफ्ट नहीं करना है। इसे हम बस एक बार चला लेंगे और गैस को हम बंद करके प्याज और टमाटर को हल्का सा हम ठंडा कर लेंगे। जब प्याज और टमाटर ठंडा हो जाए तब हम इसे पीस करके ले लेंगे। इसे गरम-गरम पीसिएगा नहीं, नहीं तो जार खराब होने का चांस होता है। तो हल्का सा इसे ठंडा करके इसे पीस करके ले लीजिएगा। इसे पीसने वाली वीडियो को मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ, नहीं तो वीडियो ज़्यादा ही लंबी हो जाती।
अब कढ़ाई में हम लेंगे तीन से चार चम्मच के करीब ऑयल। तो मैं ले रही हूँ सरसों का तेल। आप इसकी जगह पे कोई भी ऑलिव ऑयल या रिफाइंड ऑयल, जो भी कुकिंग ऑयल आप यूज़ करते हैं, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर एक बार मस्टर्ड ऑयल में से बना करके ट्राई कीजिएगा तो आपको खा करके बहुत मज़ा आने वाला है। फिर इसमें हम डाल देंगे थोड़े से खड़े मसाले। मैं इसमें चार लौंग, चार छोटी हरी इलायची, दो तेज़पत्ता के और दो लाल मिर्च और एक छोटा चम्मच जीरा डाल रही हूँ। आपके पास इनमें से जो भी खड़े मसाले हैं आप उसका यूज़ कर सकते हैं, जो नहीं है उसे स्किप कर सकते हैं। लेकिन इसमें हम थोड़े से ही खड़े मसाले का यूज़ करेंगे। मसाले हल्का सा क्रैकल होंगे तो फिर इसमें हम डालेंगे बेसिक मसाले किचन के। तो एक छोटा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर और डेढ़ चम्मच के करीब धनिया पाउडर डाला है। अब इसी मसाले वाले छोटे चम्मच से मैं इसमें एक छोटा चम्मच डाल दूँगी जीरा पाउडर और इसी के साथ इसके कलर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक छोटा चम्मच, ताकि हमारे सब्ज़ी का कलर एकदम परफेक्ट आए, ये ज़्यादा तीखा नहीं करेगा हमारे सब्ज़ी को। तो अब मसालों को हम बस एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाएँगे। तो एक बार इसे चला ले और फिर इसमें हम ऐड कर देंगे। जो हमने सबसे पहले प्याज और टमाटर को पकाया था उसी के पेस्ट को हम इसमें डाल देंगे। तो अच्छी तरह से इसके पेस्ट को आप रेडी कर लीजिएगा, ज़रा सा भी इसमें दरदरापन नहीं रहना चाहिए। थोड़ा सा जार में पेस्ट लगा हुआ है तो इसमें मैं पानी डाल करके इसमें थोड़ा सा डालूँगी। तो पहले इसे एक बार चला लेते हैं, नहीं तो मसाले नीचे से जलने लग जाएँगे। इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे जितनी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे मसाले हमारे एकदम अच्छी तरह से फ्राई होंगे। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे बस थोड़ा सा ही पानी। तो जार में जितना लगा हुआ था पेस्ट उसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसमें मैंने ऐड कर लिया है। अब इस मसाले को पकाने में बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न होती है कि कैसे इस मसाले को पकाएँ। तो आप इस मसाले को इस स्टेज तक पकाएँ जब तक मसाले का कलर भी चेंज हो जाएगा और इसके ऊपर ऊपर ऑयल भी आ जाएगा। तो आप समझ जाइएगा कि हमारे मसाले अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो मसाले को फ्राई होने में दस से पंद्रह मिनट लगेंगे। तो इसी टाइम में इसमें हम matar डाल देंगे ताकि मसालों के साथ साथ matar भी हमारे अच्छी तरह से पक जाएँ। तो एक कप के करीब मैंने इसमें matar का यूज़ किया है, एकदम हरे फ्रेश matar का मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको फ्रोज़न matar में बनाना है तो आप बना सकते हैं, लेकिन अभी सर्दियों के मौसम में हरे matar आपको ऐसे ही मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाएँगे। तो एक बार इसे मेरे स्टाइल से ज़रूर बना करके ट्राई कीजिए, आपको खा करके बहुत मज़ा आने वाला है। अब इसे हम ढक्कन लगा करके दस से बारह मिनट के लिए पकाएंगे। बीच बीच में इसे ढक्कन हटा करके चलाते रहिएगा। गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई पे भी रख के इसे फ्राई कर सकते हैं। ये देखिए बारह से तेरह मिनट के बाद हमारे मसाले एकदम अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। मसाले का कलर भी एकदम परफेक्ट आया है, इसके ऊपर ऊपर ऑयल भी सेपरेट हो चुका है और जो matar इसमें हमने डाले थे matar भी अच्छी तरह से पक चुके हैं। बीच में मैंने इसे एक से दो बार और चलाया था, तो इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसी टाइम में इसमें हम डालेंगे जो हमने सारे paneer को रखे थे पानी में डाल करके। तो सारे paneer को पानी से निकाल लीजिए और ये देखिए कितने स्पंजी हो गए हैं हमारे paneer. तो अब सारे paneer को हम मसाले में डाल करके इसे भी हम बस एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। तो पहले हम paneer को एकदम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मसालों में और फिर इसमें हम ऐड करेंगे थोड़े से कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करके। कसूरी मेथी को इस तरह से क्रश करके डालने पे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसी के साथ ये देखिए एक चौथाई चम्मच के करीब इसमें मैं गरम मसाला पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ा सा एक टुकड़ा मैं इसमें बटर का डाल दी हूँ और दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ मलाई। जो दूध के ऊपर मलाई जमता है, वही मलाई का मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। ये फ्रिज में रखा हुआ मलाई है। इसमें हम फ्रेश क्रीम का यूज़ नहीं करेंगे, ये मलाई ही फ्रेश क्रीम का काम करेगी। ठंड के मौसम में मलाई ऐसे भी जम जाती है फ्रिज में रखने पे, जिससे कि हमारी सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट बनेगी। तो अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए बस एक से दो मिनट के लिए हमें इसे पकाना है। इससे ज़्यादा इसे हमें फ्राई नहीं करना है। तो ये देखिए, ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। तो बस इसी टाइम में इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी मैं वही वाले पानी का यूज़ कर रही हूँ जिसमें हमने paneer डाल करके रखा था। तो ये पानी वेस्ट ना हो तो इसलिए मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको दूसरा पानी डालना है तो आप डाल सकते हैं। अब सब्ज़ी में हम एक उबाल आने देंगे। ये देखिए, सब्ज़ी में एक उबाल आ चुका है तो इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। तो स्वाद अनुसार इसमें आप नमक डाल दीजिए। इस बात का ध्यान रखिएगा कि पहले भी हमने इसमें नमक का यूज़ किया था टमाटर को पकाने वक्त में तो उसी के अनुसार आप इसमें नमक डालिएगा और ढेर सारे धनिया के पत्ते को इसमें हम डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसे हम आधे से एक मिनट के लिए और पकाएँगे। अगर आपको हल्की और थिक ग्रेवी चाहिए तो इसे आप और थोड़ी देर के लिए पका सकते हैं, नहीं तो बस इतनी ग्रेवी चाहिए तो इसी टाइम में आप गैस को बंद कर सकते हैं। ये देखिए, ये बन करके रेडी हो चुका है, ये एकदम परफेक्ट बन करके रेडी हो चुका है। तो अब हम गैस को कर देंगे बंद। मैं आपको इसका कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। ये देखिए, एकदम परफेक्ट बना है। और गैस को बंद करने के बाद ये और भी ज़्यादा थिक हो जाएगी, तो इससे ज़्यादा इसे हम नहीं पकाएंगे। इसमें मैंने बस एक कप पानी का यूज़ किया है। अगर आपको ये और भी ज़्यादा पतली चाहिए तो आप इसमें डेढ़ कप पानी का यूज़ कर सकते हैं। अब चलिए इसे हम लेके चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। दोस्तों, ये लग रही है ना एकदम रेस्टोरेंट में मिलने वाली matar paneer की तरह। तो देर किस बात की है, तो जल्दी से जाइए, इसे बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। और वीडियो आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा, लाइक करके अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और अगर आप में से कोई अभी तक ऐसे हैं जिन्होंने मेरी वीडियो तो पूरी देख ली है लेकिन अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी मैं टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी लेके आती रहती हूँ। और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आप सभी को मेरे आने वाले हर वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। Thank you for watching my video friends. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.